टाटा ग्रुप के पूर्व चेयरमैन साइरस मिस्त्री का मुंबई अहमदाबाद हाईवे पर जिस जगह सड़क दुर्घटना हुई, मैं ठीक वहां पर हूं। और ये जो है अहमदाबाद से इस तरफ के आने का, मुंबई की तरफ आने का रास्ता है। और वहाँ से लोग देखिए किस तेज़ गति से आते हैं और जो हादसे की वजह क्या हो सकती है, हालांकि इसकी भी जांच हो रही है, लेकिन जो फौरी तौर पर जो बताया जा रहा है, जो पता चल रहा है या जो दिख रहा है वो ये है कि जब वहाँ से फ्लाईओवर से गाड़ियाँ उतरती हैं तो यहाँ पे सीधे सीधे हमें 3 लेन दिखाई पड़ रही है, 1, 2 और ये तीसरी लेन। लेकिन जब आगे गाड़ियाँ तेज़ रफ्तार से चलती हैं इस 3 लेन पर, तो आगे जाकर हम देखते हैं कि ये अभी लगाया गया है, ये पहले नहीं था, कि ये जो 3 लेन है, ये 3 लेन जो है आगे जाकर 2 लेन में परिवर्तित हो जाता है। यानी कि 3 लेन समझकर जिस रफ्तार से जो लोग आते हैं आगे वहाँ पर जाकर 2 लेन हो जाता है। तो स्वाभाविक तौर पर जो गति है वो धीमी करनी पड़ती है, या फिर 3 गाड़ियाँ अगर एक साथ चल रही हैं तो एक गाड़ी को रुकना होता है। लेकिन अचानक से जब इस स्थिति पैदा होती है तब वहाँ पर दुर्घटना हो जाती है। जैसा कि वह देख रहे हैं लाल जो एक बैरिकेड लगा हुआ है, उसके आगे दो जो डिवाइडर के लिए जो सिग्नल जो रखे जाते हैं त्रिकोण, वहाँ पर देखिए वहाँ पर वो हादसा हुआ था। अब जब ये इस तरह का इलाका है जो कि जिसे कहा जाता है कि दुर्घटना हो सकती है, बिल्कुल उस तरह की यहाँ की बनावट है, लेकिन इसके लिए किसी तरह का कोई चेतावनी या साइन बोर्ड नहीं लगाया गया है। मसलन जब वहाँ से गाड़ियाँ तेज़ गति से आ रही हैं 3 लेन में, तो आसपास जैसे ये ट्रक खड़ी है वहाँ पर या कहीं पर, या फिर यहाँ पर एक बोर्ड होना चाहिए था, साइन बोर्ड, कि आगे धीमे चलें या फिर 2 लेन ही है आगे, सकरा रास्ता है, कुछ तरह का साइन बोर्ड होना चाहिए था जो यहाँ पर फ़िलहाल नहीं दिखाई पड़ता है। लिहाजा इस तरह के हादसे यहाँ पे देखिए ये गाड़ी आ रही है, ये तीसरे लेन में है, अभी चूंकि हम यहाँ पर खड़े हैं इसलिए ये अभी से ये दूसरे लेन में चले गई। लेकिन अगर 3 गाड़ियाँ एक साथ आती हैं और एक साथ आकर इसी रफ्तार से अगर एक साथ इस जगह पर आ जाती हैं 3 गाड़ियाँ, तो यहाँ से फिर अचानक से 2 लेन में उन्हें अपने आप को स्थापित कर लेना बहुत ही मुश्किल होता है। लिहाजा ये जो हादसा हुआ है सामने हम देख रहे हैं, कल दोपहर में तकरीबन 2:25 के आसपास ये हादसा हुआ। साइरस मिस्त्री अपने मित्रों के साथ, पारिवारिक जो मित्र थे उनके साथ यहाँ पर आ रहे थे। मर्सिडीज बेंज कार थी, आगे अनाहिता पंडोल बैठी थी जो कि गाड़ी चला रही थी, उनके बगल की सीट पर उनके पति बैठे हुए थे और पीछे जो है जहांगीर पंडोल बैठे हुए थे और दाईं तरफ जो है कि पीछे की सीट पर यानी कि ड्राइवर की सीट के पीछे साइरस मिस्त्री बैठे हुए थे। और कुछ इसी तरह की स्थिति यहाँ पर हुई और गाड़ी उनकी तेज़ रफ्तार से थी, जैसा कि गाड़ी जिस तरह से एक्सीडेंट के बाद जो उसकी स्थिति हुई उससे साफ नज़र आता है कि तेज़ रफ्तार से गाड़ी थी। और यहाँ पर जाकर चूँकि 3 गाड़ियाँ आते आते जो है वो 3 लेन वैसे 10.5 से 11 मीटर की चौड़ाई होती है, लेकिन यहाँ पर हम देखें तो ये चौड़ाई सड़क की धीरे धीरे कम होती चली जा रही है और आगे जाकर वो तकरीबन उस पुल के पास सिर्फ 7 मीटर की रह जाती है। अब उसमें स्थिति इस तरह की स्थिति पैदा होती है और ये जो है यही वजह है कि माना जा रहा है कि ये हादसा हुआ होगा। देखिए 2 लेन है, लेकिन तीसरी लेन यहाँ पर आते आते तीसरी लेन लगभग गायब हो चुकी है। अब जब 3 गाड़ियाँ एक साथ आती हैं तेज़ गति से तो तीसरी गाड़ी कहाँ जाए, लिहाजा कंट्रोल ब्रेक मारने के चक्कर में कंट्रोल फेल हो जाता है और जाकर इस तरह से गाड़ी टकरा जाती है। जैसा कि कल का ये हादसा है कि साइरस मिस्त्री की जो कार जिसमें वो बैठे हुए थे यहाँ पर जाकर टकरा गई इस पुल से। सूर्या नदी पर ये बना हुआ ये पुल है और यहाँ पर टकरा गई और ज़ोरदार टक्कर थी, लिहाजा आगे का हिस्सा पूरी तरह से उसका परखच्चा उड़ चुका था। जो गाड़ी चला रही थी अनहिता पंडोल और डेरियस जो बगल में बैठे थे वो बच गए क्योंकि उन्होंने सीट बेल्ट लगाया हुआ था और वो एयर बैग खुल गया था। लेकिन पीछे बैठे साइरस मिस्त्री और जहांगीर पंडोल जो पीछे बैठे थे, जिन्होंने सीट बेल्ट नहीं लगाया था तो एयर बैग नहीं खुला, तो उनकी बताया जाता है कि यहीं पर ही मौके पर ही मौत हो गई थी। तो इस लिहाज से ये बहुत ही एक्सीडेंट यानी खतरनाक हम कह सकते हैं कि हादसे होने जैसा यानी एक्सीडेंट का खतरा बना रहता है इस रास्ते पर। और ये भी बताया जा रहा है कि ये जो पुल बना हुआ है, ये पुल पर इस नदी में एक गाड़ी जो है इसी तरह से आकर एक बार गिर चुकी थी, सीधे सीधे अंदर चली गई थी पुल के अंदर। उसी के बाद ही हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ इस तरह का ये लोग सीमेंट का एक बैरिकेड बनाया गया है ताकि कोई गाड़ी अगर गलती से आ भी जाए तो नदी में नहीं गिरे, जैसे कि पहले गया था। और अब जांच की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि जिस तरह से 3 लेन का 2 लेन हो गई है तो क्या यहाँ पर इस तरह का फिर से कोई
सावधानी बरती जाए और उसकी जांच पड़ताल चल रही है, तहकीकात की जा रही है, अलग अलग टीमें कर रही है और उसके बाद जो भी सावधानियां बरती जाएगी या फिर साइन बोर्ड जो होना चाहिए वो शायद लगा दिया जाएगा। लेकिन ये सब तो तभी होता है जब कोई हादसा हो जाता है, कोई जान चली जाती है। पहले ही अगर अथॉरिटी इस तरह की सावधानी बरतें तो इस तरह के हादसे नहीं होंगे और लोगों की जान नहीं जाएगी। मुंबई से सटे पालघर से कैमरामैन प्रवीण रोहित, Sunil Singh, NDTV।